महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Prithviraj Chauhan जी हमारे साथ हैं। आ, सर आ, Ghulam Nabi Azad इतने वरिष्ठ लीडर कांग्रेस के उन्होंने इस्तीफा दे दिया और पत्र में कई सारे उन्होंने बातें भी कही, इस पर आप क्या देखते हैं?
देखिए, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, Ghulam Nabi Azad congress पार्टी के एक बहुत शीर्ष नेता थे। मैं समझता हूँ कि आजकल जो सीनियर पोजीशन में काम कर रहे हैं उसमें से चंद लोगों में से एक थे। उन्होंने इंदिरा जी गांधी के समय से यूथ कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप से भार संभाला था। मंत्रिमंडल में थे, कांग्रेस पार्लियामेंट्री बोर्ड के सदस्य थे। वो करीब करीब देश के सभी राज्यों के प्रभारी रहे हैं, जनरल सेक्रेटरी रहे हैं। एक हमारा कांग्रेस का एक बहुत शीर्ष सेक्युलर फेस था और अनुभवी नेता थे। सिर्फ माइनॉरिटी लीडर करके नहीं, लेकिन एक नेता के रूप में उन्होंने बहुत कांग्रेस पार्टी की सेवा की। पचास साल से ज़्यादा उन्होंने बिना किसी कोई पार्टी के साथ कोई पार्टी छोड़ना, इधर उधर जाना, ऐसे कुछ नहीं किया। तो उनका छोड़ना तो एक बहुत दुखद घटना है। हर एक कांग्रेस जन, हर एक कांग्रेस कार्यकर्ता को दुख होगा इससे। अब उन्होंने पत्र में कुछ बातें लिखी हैं, ठीक है, उनकी निजी राय है वो, आ, कुछ तथ्य भी उन्होंने लिखे हैं, लेकिन इसी कारण से हम कुछ लोगों ने कांग्रेस अध्यक्ष को दो साल पहले एक पत्र लिखा था और वो गोपनीय पत्र था, लेकिन उसको फिर प्रकट किया गया बाद में। और कोई हमारा उद्देश्य कोई बगावत वगैरह का नहीं था, लेकिन जिस तरह से कांग्रेस लगातार हारती जा रही है, दो लोकसभा चुनाव, करीब करीब चालीस असेंबली चुनाव में कांग्रेस हारी, तो उसका कारण क्या है, इसका कुछ चर्चा होनी चाहिए, कुछ चिंतन होना चाहिए। इसके लिए हमने एक चिंतन शिविर की मांग की थी। चिंतन शिविर दो, दो साल पहले हमने जो चित्र लिखा था, उसके बाद में जो कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया जी ने हमसे कुछ लोगों से बात की थी और उसमें चिंतन शिविर की बात मान ली गई थी। और साथ ही में हमने एक दूसरी बात कही थी कि कांग्रेस का कोई पूरे समय कोई नेतृत्व करे, जबकि जब राहुल गांधी जी ने जब इस्तीफा दिया उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस के चुनाव के बाद में, तब से एक कांग्रेस में एक अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है। करीब करीब तीन साल तक कांग्रेस इंटरिम अध्यक्ष के रूप से काम करते रही सोनिया जी। तो हमने ये कहा था कि किसी को पूर्ण समय, पूर्ण काल, फुल टाइम ऐसे कांग्रेस की कमान संभालनी चाहिए, नहीं तो हम जो विपक्ष में जो मोदी शाह की जो वो है जोड़ी है, उसका मुकाबला करना बहुत आसान नहीं है। और कांग्रेस की ये ऐतिहासिक जिम्मेदारी है कि एक प्रभावी विकल्प बने मोदी जी का और इस देश का लोकतंत्र को बचाएँ, क्योंकि आज हम देख रहे हैं कि आज हम पुलिस स्टेट में जैसे कि चल रहे हैं, ईडी और सीबीआई और डीआरआई और सारी जाँच समितियों को जिस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है और चुनी हुई सरकारें तोड़ने के जो काम हो रहा है, जो हाल ही में महाराष्ट्र हमने जो देखा, तो ये सब चीज़ें हो रही है। तो इसके लिए आवाज़ उठाने के लिए हम डेफिनेटली पर्याप्त ताकत से नहीं आवाज़ उठा रहे पा रहे हैं। पार्लियामेंट का उपयोग चर्चा के लिए होना चाहिए, सरकार को वहाँ पे पार्लियामेंट में पूरी धज्जियाँ उड़ानी चाहिए, लेकिन पार्लियामेंट हम बंद करने में खुशी मानते हैं, तो पार्लियामेंट में हम विरोध नहीं कर रहे हैं। सड़क में देखिए, कोविड में तो हम नहीं कर सके क्योंकि कोविड में रास्ते पे आना मुश्किल था। अब थोड़ा कोविड का प्रलय, कोविड का प्रभाव कम हुआ है, तो अब कुछ अब मास एक्शन की बातें हो रही है, लेकिन मेरे मेरा खुद का मानना है कि ये प्रभावी नेतृत्व की ओर से पार्लियामेंट में कमान संभाल कर सरकार की कमियों को उजागर करना चाहिए, क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रभावी माध्यम है। लेकिन Ghulam Nabi Azad जी ने कुछ कांग्रेस के अंदरूनी निर्णय प्रक्रिया के बारे में कुछ बहुत शार्प टिप्पणियां की है। आ, मैंने किसी से बात तो नहीं की अभी तक, लेकिन चिंता हमें सभी है क्योंकि हम लगातार चुनाव हार रहे हैं और आगे भी कोई बहुत ज़्यादा अच्छी उम्मीद नहीं है कि कुछ अच्छे हम विजय करेंगे, क्योंकि जो हमारे पार्टियों में जहाँ हमारी सरकार है, वहाँ जहाँ हमें इलेक्शन में जाना है, वहाँ कांग्रेस के अंदरूनी जो झगड़े हैं, जो गुटबाजी है, उसको सुलझाने में कांग्रेस नेतृत्व नहीं सक्षम हुआ है।
कई सारे सीनियर लीडर्स हैं जो पद से इस्तीफा दे रहे हैं, कोई पार्टी छोड़ रहा है, ऐसे में पार्टी किस दिशा में जा रही है? आप कह रहे हैं कि एक मोदी शाह के से अगर लड़ना है तो एक स्ट्रांग पार्टी के तौर पर उभरना होगा, जो जहाँ जहाँ कमजोरी है उस पर चर्चा करनी होगी, लेकिन इस तरह की कोई भी चीज़ कांग्रेस में होती नज़र नहीं आ रही है। आप आप भी कई सारे ऐसी मीटिंग में गए होंगे जहाँ पर आपको ऐसी उम्मीद होगी कि चर्चा होगी, लेकिन ऐसी उम्मीद दिखाई नहीं दे रही।
देखिए, गुलाम नबी जी ने अपने पत्र में बहुत सारी बातें की है, उसमें मैं मानता हूं कि कांग्रेस अध्यक्ष उस पर अवश्य विचार करेंगे। अब उन्होंने तो इस्तीफा दिया है तो अब दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन जो उन्होंने मुद्दे उठाए हैं उस पर गंभीरता से विचार करना आवश्यक है। क्या कांग्रेस को एक इलेक्टेड फुल टाइम प्रेसिडेंट नहीं चाहिए? कांग्रेस में दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि 24 साल से कांग्रेस में जो अन्य समितियां हैं जो निर्णय लेती है, जैसे कि पार्लियामेंट्री बोर्ड है, जैसे कांग्रेस वर्किंग कमेटी है, इलेक्शन कमेटी है, कांग्रेस का जो संविधान है 135 साल से जिस तरह से कांग्रेस पार्टी चल रही है, इन सभी पदों पर चुनाव द्वारा कांग्रेस कार्यकर्ता एक चुनाव प्रक्रिया से लोगों को चुनते हैं। अब वो चुनाव कितना पारदर्शक है कितना नहीं है वो अलग बात है, लेकिन मैंने कलकत्ता का केसरी जी की अध्यक्षता में कांग्रेस कार्यकारिणी के चुनाव होते हुए देखा है। मैंने कलकत्ता में नरसिम्हा राव जी की अध्यक्षता में वर्किंग कमेटी का चुनाव होते हुए देखा है। लेकिन उसके बाद में कलकत्ता 98 के 97 शायद 96 97 में था, उसके बाद में कोई भी चुनाव कांग्रेस पार्टी में गए 24 साल में नहीं हुआ है। उससे फिर ये होता है कि निर्णय प्रक्रिया ये कुछ चंद लोगों के हाथ में, कोटरी के हाथ में चली जाती है और सभी जो नॉमिनेटेड लोग 24 साल से इन पदों पे हैं वो यस मैन के बाद काम करते हैं, वो नेतृत्व को जो अच्छी बात लगे वही बात कहते हैं, सच्चाई बताते नहीं। तो इस तरह से इसीलिए हमने कहा था, अपने पत्र में भी कहा था कि कांग्रेस पार्टी में एक चर्चा से, डिस्कशन से कोई निर्णय हो बाद में, और उसके लिए कांग्रेस पार्टी के सभी पदों पर चुनाव से एक रिप्रेजेंटेटिव कांग्रेस कमेटी बने, रिप्रेजेंटेटिव कांग्रेस वर्किंग कमेटी बने, जो उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम के सारे उसमें शीर्ष नेता हो, जमीनी नेता हो, राज्यों से आए नेता हो। आज एक कांग्रेस कमेटी चंद दिल्ली की इर्द गिर्द रहने वाले लोगों के, नॉमिनेटेड लोगों के हाथ में कार्य करे। इस पे अब मैं समझता हूँ कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस के अध्यक्ष बहुत गंभीरता से विचार करेंगी, क्योंकि नुकसान तो बहुत बड़ा हुआ है।
देखिए, अगर जिस तरह से आप कह रहे हैं कि काफ़ी गंभीर बात है, सिर्फ कुछ लोग पूरी पार्टी का डिसीजन ले रहे हैं क्योंकि वो चुने हुए नहीं है, नॉमिनेटेड है, मतलब उनको बस ये कहा गया कि आप पदभार संभालिए। तो ऐसे में आप क्या देखते हैं कि जिस तरह से पद कम होते जा रहे हैं, हर चुनाव में हार रहे हैं, कई सारे जितनी पहले सीट सीटें आती थी वो सीटें नहीं आ रही हैं, तो क्या अगर ऐसे ही रहा तो एक समय ऐसा आएगा कि सिंगल डिजिट का आंकड़ा पहुँच जाएगा राज्यों में?
देखिए, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। जैसे मैंने कहा कि अभी दो लोकसभा चुनाव हम बुरी तरह से हारे, पचास पचास से ज़्यादा सीटें नहीं आई, उसके बाद करीब करीब चालीस असेंबली चुनाव हम हारे हैं। तो कुछ उसका विश्लेषण होना चाहिए, कोई आत्मचिंतन होना चाहिए, कोई गंभीरता से कोई बातचीत होनी चाहिए, लेकिन वो नहीं हो पा रही है। अब पिछले चुनाव का जो दौर था जिसमें आसाम केरला के चुनाव हुए, उसमें कांग्रेस अध्यक्षा ने एक कमेटी नियुक्त की थी जिसमें अशोक चौहान जी अध्यक्ष थे, मनीष तिवारी थे, शायद सलमान खुर्शीद थे। अब उसकी रिपोर्ट का क्या हुआ? रिपोर्ट ठंडे बस्ते में फिर रखी गई। तो ये क्यों कांग्रेस पार्टी कटु निर्णय लेने के लिए, पार्टी के हित में, देश के हित में कुछ निर्णय लेने में क्यों कतरा रही है? अब जैसे महाराष्ट्र में कुछ बात हुई कि करीब करीब सात विधायकों ने, चौवालीस में से सात विधायकों ने विधान परिषद के चुनाव में कांग्रेस के प्रत्याशी को हरा दिया, और एक गंभीर आरोप है कि उन सात विधायकों ने भाजपा को वोट दिए। अब कुछ कुछ और वोट देते समय कुछ बातें हुई होंगी, पता नहीं क्या हुई थी। हमने मांग की थी कि इस बात की पूरी जांच की जाए। जांच तो कराई गई, अब वो रिपोर्ट भी पेश हुई है, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कुछ पता नहीं है। तो इस तरह से अगर इनडिसिप्लिन हम टॉलरेट करते रहेंगे और जो गलतियां हुई उसकी चर्चा नहीं करेंगे। अब पंजाब, उत्तर प्रदेश में जो, उत्तराखंड में जो हार हुई, पांचों राज्यों में हम हारे, तो उस पर भी कोई चर्चा नहीं हुई। अब सोनिया गांधी ने हमें कहा था, एक हमारी जब बैठक हुई थी दिसंबर 2020 में, कि हम चिंतन बैठक करेंगे। अब उदयपुर में बैठक तो हुई, लेकिन जानबूझकर उसका नाम चिंतन बैठक से हटा दिया और एक नवसल्प के यानी फ्यूचर स्ट्रैटेजिक की नाम दे दिया गया, क्योंकि ये कहा गया कि भाई चिंतन जो होना तो हो गया, अब कोई जरूरत नहीं है। मतलब क्यों कांग्रेस कतरा रही है कि जो गलतियां हो रही है, जो चुनाव में हार हो रही है, उसकी कुछ विश्लेषण तो हो।
सर, क्या कहीं ना कहीं ईडी, सीबीआई का दबाव भी इस तरह के निर्णय लेने पर उन्हें मजबूर कर रहा है? ऐसे किसी तरह के दबाव किसी एजेंसीज के पास कोई एविडेंस है, ऐसा कुछ आप मानते हैं?
मतलब आपका कहना है कि क्या ईडी, सीबीआई और जांच एजेंसी का दबाव कांग्रेस के करंट नेतृत्व पे है?
नहीं, मतलब जो जिनके ऊपर पूरा जिम्मेदारी होता है कहीं ना कहीं उन पर।
देखिए, सवाल तो है कि जो निर्णय ले रहे हैं लोग उन पे है क्या?
ऐसा एक मैं मैं जानना समझना चाहता हूँ।
नहीं, वो तो हम कैसे बता सकते हैं। कांग्रेस के सभी शीर्ष नेताओं के खिलाफ मामले चल रहे हैं, खुद सोनिया गांधी, राहुल गांधी के खिलाफ ईडी का मामला चल रहा है, सभी के खिलाफ चल रहा है। तो लेकिन ये कहना कि उसकी वजह से कोई निर्णय नहीं हो रहे हैं या कांग्रेस पार्टी को मजबूत नहीं किया जा रहा है, ये कहना तो अतिशयोक्ति होती है, जाती होगी। मैं नहीं मानता ऐसे कांग्रेस का कोई नेता इस, इस तरह से कांग्रेस के अहित में बात करेगा कि किसी के दबाव में, ईडी या सीबीआई के दबाव में कांग्रेस के हितों के खिलाफ कोई निर्णय लेगा, ऐसा मैं नहीं मानता।
लेकिन जिस तरह के सर्कमस्टेंशियल है, जिस तरह से आप बता रहे हैं कि किसी भी मतलब इतनी गंभीर चीज़ें हो रही हैं, चुनाव हार रहे हैं, पार्टी के सीनियर लोग छोड़कर जा रहे हैं, लेकिन पार्टी के जो वरिष्ठ लोग हैं वो गंभीरता से चर्चा नहीं कर रहे हैं। और जिस तरह से आपने कहा कि एक रिपोर्ट जो थी ठंडे बस्ते में डाल दी गई, उसके बारे में भी चर्चा नहीं की, तो इन सब चीज़ों से क्या समझा जाए? जैसे आप जैसे जो सीनियर लीडर्स हैं, अगर इनकी बातें नहीं सुनी जाएंगी तो पार्टी को एक दिशा कैसे दिखाई जाएगी, और जो कि देश की सबसे पुरानी पार्टी है।
देखिए, जिस तरह से आज हम पुलिस स्टेट में हम पहुंच गए हैं, जिस तरह से ED, CBI, DRI, income tax का दुरुपयोग हो रहा है, विपक्ष को तोड़ने में लगे हुए हैं, सरकारें गिरा दी जा रही है, चुनी हुई सरकारें गिरा दी जा रही हैं। अब नाम मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, गोवा और हाल ही में महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, ये सब राज्यों को देखिए कि लोग तो मोदी जी के खिलाफ वोट कर रहे हैं। अब 2014 में मोदी जी को सिर्फ इकतीस प्रतिशत, इकतीस साढ़े इकतीस प्रतिशत वोट मिले थे, यानी कि 68-69 परसेंट वोटों ने मोदी जी को हराने के लिए वोट डाले थे। अब का जो 19 का चुनाव लेंगे तो उनके वोट प्रतिशत कुछ 37 परसेंट के करीब था, यानी कि तिरसठ प्रतिशत लोगों ने मोदी जी के खिलाफ हराने के लिए वोट डाला। लेकिन अब वो वोट बट रहे हैं, अपोजिशन में यूनिटी नहीं है। तो तिरसठ प्रतिशत लोग अगर एक जगह वोट डालें, एक कैंडिडेट बीजेपी के कैंडिडेट के खिलाफ एक ही हम विपक्ष का कैंडिडेट खड़ा करें तो मोदी जी एकदम कल हार जाएंगे चुनाव। लेकिन ये जिम्मेदारी देश के सबसे बड़ा विपक्ष जो कांग्रेस पार्टी उसकी है कि आप आगे बढ़ के एक ब्रॉड अपोजिशन यूनिटी करें। अब ठीक है, उसमें पर्सनल ईगोज बहुत सारे हैं, तो एक कदम आगे एक कदम पीछे चल के कांग्रेस को, लेकिन आजकल वो दिख नहीं रहा है कि कोई लीडरशिप ले रहा है, कोई अब बंगाल से बात आ रही है कि किसी को प्रधानमंत्री बनाओ। प्रधानमंत्री बनने की बात तो बाद में है, पहले मोदी जी को हराना जरूरत है, पहले बीजेपी को हराना जरूरत है, जनतंत्र को बचाना जरूरी है।
मोदी जी के खिलाफ कोई चेहरा दिखाई भी तो नहीं देता कि किसी को खड़ा किया।
मैं समझता हूं कि चेहरे की आवश्यकता नहीं है। देखिए, हमारे देश में जो कई सारे चुनाव हुए तो कई सारे ऐतिहासिक चुनाव हुए, उसमें से एक जयप्रकाश नारायण जी का भी चुनाव था जिन्होंने इंदिरा जी के खिलाफ चुनाव लड़ा था। अब जयप्रकाश नारायण ने जो कोई प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट नहीं प्रोजेक्ट किया था, उन्होंने सब कहा था कि भाई पहले इंदिरा जी को हराओ और बाद में देखेंगे, और वही हुआ। इंदिरा जी की हार हुई और बाद में मोरारजी देसाई को प्रधानमंत्री बनाया, वो सरकार चली नहीं। हो सकता है ये सरकार भी ज़्यादा ना चले या कुछ झगड़े हों, लेकिन हमें पहले भाजपा के जो जहरीली जो विचारधारा है उसे हराना बहुत ज़रूरी है। और उसमें अगर कांग्रेस नहीं कर सकती, नेतृत्व का, विपक्ष का नेतृत्व नहीं कर सकती, अगर एक ब्रॉड विपक्ष का अलायंस नहीं बना सकती, तो ये कांग्रेस की ऐतिहासिक भूल होगी, ऐतिहासिक चूक होगी।
धन्यवाद। तो हमारे साथ महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Prithviraj Chauhan जी थे, जो बता रहे थे किस तरह से कांग्रेस को कई सारे डिसीजन लेने चाहिए जो नहीं ले पा रहे हैं, और इसी के चलते कई सारे जो बड़े चेहरे हैं वो भी कहीं ना कहीं पार्टी को छोड़ते दिखाई दे रहे हैं। कैमरामैन अनूप रस्तोगी के साथ सूरज ओझा, ABP News, मुंबई।